Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter nuclei. और आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है alpha decay, beta decay, gamma decay और उसके साथ में ये जो alpha rays, beta rays, gamma rays हैं उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में। सो, सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले प्यारी सी छोटी सी एक हेडिंग डालेंगे और हेडिंग है आपके पास में Alpha decay. क्या हेडिंग है? Alpha decay आपके पास में हेडिंग है। अब देखो होता क्या है भैया, यहां पर Alpha decay के अंदर में जब मैं बात कर रहा हूं तो Alpha decay क्या है, तो सिंपल सी बात यह है कि ये Alpha particle से रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज होगी, यस और नो। तो मैंने बोला यस। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस Alpha particle के बारे में। ये जो Alpha particle होता है ये आपका doubly ionised, doubly ionised helium atom होता है, डबली आयोनाइज्ड हीलियम एटम होता है। क्या मीनिंग है डबली आयोनाइज्ड हीलियम एटम का? तो भैया सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि ये हीलियम एटम क्या होता है। तो भैया ये हीलियम एटम क्या होता है, तो हीलियम तो होता है टू एच ई फोर और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वन एच टू। इसका यहां पर यदि मेरे पास में न्यू-, अ, nucleus है, सो ये मेरे पास में इसका nucleus है और यहां पर मेरे पास में इसके इलेक्ट्रॉन यहां पर कहीं चक्कर लगा रहे हैं। सो होने वाला क्या है कि यहां पर दो होंगे प्रोटॉन और दो होंगे न्यूट्रॉन और बाहर में आपके पास में दो इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, यहां पर चक्कर लगा रहे होंगे। यदि मैं इन इलेक्ट्रॉनों को रिमूव कर दूंगा तो ये जो टू एच ई फोर है, after removing two electron it will become two H E four plus two, और इसे ही बोला जाता है आपका Alpha particle. इसे ही क्या बोला जाएगा? Alpha particle बोला जाएगा। अब भैया कहानी क्या है, यदि ये Alpha particle ऐसा कुछ है तो इसको हम लोगों को यदि सीखना है तो क्या सीखना है, इसके अंदर में क्या चीजें हैं। तो ये हमारी हेडिंग है Alpha decay. अब ये Alpha decay का मतलब ये है कि यदि आपके पास में, यदि आपके पास में कोई हैवी nucleus है, आपके पास में क्या है, कोई हैवी nucleus है, let's say, let's say you have A heavy nucleus, heavy nucleus है आपके पास में, वो है जेड एक्स ए। क्या है? Z X A. Z का मतलब क्या है? Z represents your atomic number और A represents your atomic mass number और एक्स उस एलिमेंट का क्या है? सिंबल है जो मैंने यहां पर रिप्रेजेंट किया है। तो भैया ये एक्स जो है वो एक हैवी nucleus, एक हैवी एटम है, मतलब जैसे यूरेनियम हो गया, ऐसे टाइप का जिसका एटॉमिक मास नंबर काफी ज्यादा है, तो वो आपके हैवी nucleus कहलाते हैं। उनमें से क्या होता है कि एक, अ, Alpha particle निकल जाता है। यदि ये Alpha particle यहां पर निकल गया है तो Alpha particle निकलने के कारण यहां पर क्या हुआ, तो यदि आप यहां पर ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि देखो इसका जो एटॉमिक नंबर है वो कुछ ना कुछ कम होगा और साथ ही साथ में एटॉमिक मास नंबर भी कुछ कम होगा, और वो कितना होगा, Z minus two. क्योंकि देखो ये एक तरह से केमिकल रिएक्शन के जैसे ही काम कर रहा है, बस ये है कि इस रिएक्शन को न्यूक्लियर रिएक्शन बोला जाता है। ये जो रिएक्शंस है वो है न्यूक्लियर रिएक्शंस, और यहां पर आपको एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास नंबर को बैलेंस करना पड़ता है। अब देखो ये Z minus two आ गया, इसका मतलब क्या ये x बचेगा? नहीं, x नहीं बचेगा, अब ये y हो जाएगा, कुछ तो भी नया हो गया क्योंकि एटॉमिक नंबर चेंज हुआ। देखो आपके पास में हर एटॉमिक नंबर के लिए एक सिंबल है, वन फॉर हाइड्रोजन तो वन एच वन लिखते हो, टू फॉर हीलियम तो टू एच ई फोर लिखते हो, थ्री फॉर लिथियम तो थ्री एल आई सेवन लिखते हो, फोर फॉर बेरिलियम तो फोर बी एट लिखते हो, फाइव फॉर बोरॉन। <coughs> अब मुझे आगे इस पूरी सीरीज को कंटिन्यू करने की जरूरत नहीं है। तो ये Z minus two हुआ और यहां पर देखिए ये फोर है, तो यहां पर कितना आना चाहिए, यहां पर आना चाहिए a माइनस का फोर। तो a माइनस फोर करोगे तो देखो रिएक्शन अब पूरी तरह से बैलेंस है। दिस इज द सिचुएशन। और इस रिएक्शन को, इस न्यूक्लियर रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं reaction of alpha decay, reaction of alpha decay. ये बात समझ में आई? ये है आपकी Alpha decay की रिएक्शन। यहां पर जो आपका x है, ये x है और ये क्या है, y, तो इस x को बोला जाता है पेरेंट न्यूक्लियाई। क्या बोला जाता है? पेरेंट न्यूक्लियाई या पेरेंट एटम। और y जो होता है उसे बोला जाता है डॉटर न्यूक्लियाई। क्या बोला जाता है? डॉटर न्यूक्लियाई। अब कई लोग बोल रहे होंगे सर सन क्यों नहीं बोलते हैं, तो भैया देखो कैसे है, अब जो नाम दे दिए गए हैं वही नाम आपको फॉलो करने हैं, डॉटर न्यूक्लियाई बोलना है, ठीक है, ओके। नाउ सवाल ये उठता है इसमें और कुछ बन सकता है क्या? तो और भी छोटी छोटी सी चीजें यहाँ पर बन सकती हैं। They those things are regarding the energy, those things are regarding the energy. मतलब कैसे? अब एनर्जी से रिलेटेड वाला जो पोर्शन है वो कुछ ऐसा है कि जैसे मान चलो यहाँ पर तो मैंने एक सिंगल ही ये कंसीडर किया है। क्या किया है? सिंगल ही कंसीडर किया, मतलब एक्स टूटा है तो ये एक Alpha particle निकला है, लेकिन कोई जरूरी नहीं है ना कि सिंपल ऐसी ही रिएक्शन हो। एक सिंपल जनरल रिएक्शन की पहले मैं बात कर लेता हूँ। तो एक जनरल रिएक्शन यदि मैं लिखता हूँ तो मान के चलो हमारे पास में एक जनरल रिएक्शन है कि x plus A equals to Y plus का बी, मतलब x और a ने मिलके y और b बना दिया है। तो लेट्स से मैंने बोला कि इनका जो मास डिफेक्ट है हर एक में कुछ ना कुछ मास डिफेक्ट आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो आपने बोला यस। तो इसके लिए मैंने लिख दिया, मान के चलो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिख दिया एम एक्स है, इसके लिए मैंने लिख दिया एम वाई है, इसके लिए मैंने बोला एम वाई, ओके सॉरी बेटा यहाँ पर एम ए है, ये एम वाई है और ये एम बी है। तो ओवरऑल क्या हो रहा है कि भैया देखो ये सारी चीजें नई बन रही हैं, ये सारी की सारी चीजें क्या बन रही हैं, नई बन रही हैं। सो इन नई रिएक्शन के अंदर में यदि मैं बात करता हूँ, मैंने यहाँ पे कुछ गलत तो नहीं बोल दिया, एक बार रिकॉल करा देता हूँ। मेरे पास में एक जनरल रिएक्शन है X A X plus A equals to Y plus B, X और ए ने मिलकर वाई और बी यहाँ पर बना दिया है, M X M A M Y M B जो है वो उनके मासेस हैं। मैंने शायद मास डिफेक्ट बोल दिया था, लेकिन नहीं, ये इनके मासेस हैं। और इन मासेस के बेसिस पर हम लोगों ने क्या किया कि इसकी एनर्जी की बात कर रहे हैं हम लोग, क्या बात कर रहे हैं, इसकी एनर्जी, मतलब इस रिएक्शन में टोटल कितनी एनर्जी इन्वॉल्व है तो उसे हम लोग डिनोट करेंगे क्यू से। और ये क्यू बराबर जो आएगा वो मास डिफेक्ट की रिलेशन जैसे ही आएगा। मतलब आप क्या करोगे, आ, देखो रिएक्शन के अंदर में दो साइड होती हैं, कौन कौन सी साइड होती हैं रिएक्शन के अंदर की दो साइड कौन कौन सी होती हैं? एक होती है रिएक्टेंट साइड, होती है कि नहीं होती है, तो आपने बोला यस। और एक होती है आपके पास में प्रोडक्ट साइड। ये सब आप केमिस्ट्री में सीखोगे, रिएक्टेंट कौन सा है, प्रोडक्ट कौन सा है, फिर उसमें रिएजेंट कौन सा डालना है, वो केमिस्ट्री का पार्ट है। तो हम लोग बात कर रहे हैं रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। यदि मैं यहाँ पर क्या करूँ कि जो रिएक्टेंट साइड है उनकी एनर्जी को ऐड कर लूँ, मतलब M X plus M A, और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दूँ इनटू सी स्क्वायर, क्योंकि एनर्जी से रिलेट करने के लिए सी स्क्वायर जरूरी है, एम सी स्क्वायर, ई बराबर एम सी स्क्वायर। तो ये यहाँ पर इस रिएक्शन में रिलीज एनर्जी के बारे में बात करता है। अब मान के चलो यहाँ पर यदि ऐसा हो जाए कि इसको सॉल्व करने के बाद में क्यू का एक आंसर आएगा, और जो आंसर आएगा वो आएगा कि भैया या तो क्यू बराबर पॉजिटिव आएगा या फिर क्यू आपके पास में नेगेटिव आएगा, बराबर है। क्यू या तो आपका पॉजिटिव आएगा या फिर क्यू कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। और यदि क्यू पॉजिटिव आता है मतलब इसका मतलब है इस रिएक्शन को बोला जाता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन।
और यदि नेगेटिव आया मतलब आएगा एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। Exothermic and endothermic, Q positive, exothermic है मतलब ऊष्माक्षेपी, एनर्जी रिलीज हो रही है, और एंडोथर्मिक ऊष्मा शोषी मतलब एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है। बात समझ में आ रही है? So this is the thing जो आपको यहां पर पता होनी चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट बात जो थी यहां पर, वो उसको मैं एक बात बता देता हूं, वो ये है। अब कई लोग बोलेंगे सर बैक स्लाइड पे क्यों आ गए, तो बैक स्लाइड पे आया क्योंकि यहां पर एक और चीज बतानी जरूरी है, वो क्या है उसको मैं आप लोगों के सामने रिप्रेजेंट कर देता हूं। वो ये है कि जब भी Alpha decay होता है तो मैं बोलूंगा in alpha decay atomic number, atomic number decreases by two. Atomic number जो है वो आपका टू से क्या होगा, डिक्रीज होगा। एंड एटॉमिक मास नंबर, ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं atomic mass number decreases by four. कितने से? चार से आपका एटॉमिक मास नंबर कम होगा। अब इस प्रक्रिया में ये आपकी मेन चीज है, कई बार इसी पे सीधा सीधा सवाल बन जाता है जो यहां पर लिखा हुआ है, atomic number decrease by two by four, ऐसे मतलब ऐसे बोलते हैं सवाल कि, अ, a substance releases three alpha particle then its new atomic number decreases by six, increases by six, decreases by two, increases by four, ऐसा कुछ तो भी ऑप्शन बना देंगे। तो आंसर अब आप इसका बता सकते हैं जो मैंने क्वेश्चन पूछा था, मैंने कितने निकाले थे, तीन Alpha particle, एक Alpha particle में एटॉमिक नंबर दो से डिक्रीज हुआ तो तीन निकलेंगे तो कितने हो जाएंगे, छह से कम हो जाएगा, तो decreases by six will be the answer. क्या ये वाली बात समझ में आई है आप लोगों को? एकदम आसान बात थी, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं थी। क्लियर है? तो मैं अब आगे बढ़ता हूं यहां पर, और आगे बढ़ने पर हमारे पास में है नेक्स्ट पॉइंट जो है beta decay से रिलेटेड। ठीक है, लगभग मान के चलिए दस दस मिनट मैं हर टॉपिक पे भी देता हूं, तो आज के लेक्चर में मुझे एनी how इसे फिनिश करना ही करना है। ठीक है, क्योंकि उसके बाद में सिर्फ न्यूक्लियर रिएक्शन वाला टॉपिक रह जाएगा, सॉरी न्यूक्लियर, अ, फ्यूजन फिजन और वो सब रह जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं आगे। आगे स्टार्ट करने पर मुझे क्या मिलता है कि हम लोगों को देखना है नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास में beta decay. क्या है? Beta decay. अब यदि मैं आपसे बात करूं तो beta decay जो होता है वो होता है तीन टाइप का। कितने टाइप का? तीन टाइप का। अब कई लोग बोलेंगे सर बुकलेट में तो दो ही दिए हुए हैं। Yes I know that booklet में दो ही दिए हुए हैं क्योंकि वही दो आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन since I am conducting lecture तो लेक्चर में मैं तीसरा वाला भी बता रहा हूं, जिससे क्या हो जाएगा यदि आपको थोड़ी बहुत गलतफहमी हो तो वो भी सही हो जाएगी। दूसरा यह है कि उस बुकलेट में एक करेक्शन भी है beta decay के अंदर में, उसे भी आपको यहीं पर करेक्ट करना है। हो सकता है आगे नहीं आएगी, लेकिन देखो अभी जो करेक्शन है उसको मैं आपको यहां पर समझाता हूं। अच्छा, कहानी ये है, beta decay में मैंने बोला देयर आर थ्री टाइप्स। अब कौन कौन से थ्री टाइप्स हैं भैया, ये beta decay के तीन टाइप के बारे में चर्चा तो कराओ। तो भैया देखो, जब कुछ नहीं बोला है तो ये होता है बीटा माइनस decay. ध्यान दीजिए, इफ नथिंग इज गिवन तो हमेशा beta decay को बीटा माइनस decay कंसीडर करते हुए चलना है। दूसरा है आपके पास में बीटा प्लस decay, और तीसरा कहलाता है electron capture. तो हम लोगों के पास में बुकलेट के अंदर में electron capture वाली चीज नहीं अवेलेबल है। ओके, क्यों नहीं है? मैंने बोला भैया वो थोड़ा सा मतलब ऐसा है कि आउट ऑफ द बॉक्स जाके थोड़ी सी बात हो जाती है, इसलिए हम लोग उसके बारे में ज्यादा नहीं चर्चा करते, लेकिन लेक्चर में मैं उसके बारे में जरूर आपको बता दूंगा। ओके, चलो ये वाली बात भी सर जी समझ में आ गई हम लोगों को। अब सवाल ये है कि टॉपिक स्टार्ट कर दीजिए। मैंने बोला ठीक है, टॉपिक स्टार्ट करने के लिए मैंने एक लाइन खींच दी। अब पहली हम लोग बात करेंगे बीटा माइनस decay के बारे में। क्या होता है बीटा माइनस decay? अच्छा भैया, बीटा माइनस decay, तो सबसे पहले तो यहां पर ध्यान दीजिए, माइनस लिखा है। क्या लिखा है? माइनस लिखा है। और यदि मैंने बीटा माइनस लिखा है तो इसका मीनिंग होता है माइनस वन ई जीरो। इसका मीनिंग क्या होता है? माइनस वन ई जीरो इसका मीनिंग होता है। अच्छा, माइनस वन ई जीरो मीनिंग होता है, लेकिन इसका, इसका मतलब तो और, अ, कुछ समझ में नहीं आया। माइनस वन ई जीरो तो ठीक है, ठीक है, इसको तो हम लोग रट लेंगे, लेकिन क्या मीनिंग है? तो भैया कहानी ये है कि जब कभी भी, जब कभी भी when neutrons are present in large number compared to protons, जब कभी ऐसा होता है कि एक nucleus के अंदर में जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हैं वो प्रोटॉन्स के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा होते हैं, then to gain stability, to gain stability, stability gain करने के लिए, स्टेबिलिटी गेन करने के लिए होता यह है कि भैया आपका जो न्यूट्रॉन है, आपका जो न्यूट्रॉन है that gets converted into proton plus this beta particle and plus this nu bar यहां पर लिखा हुआ है। इस न्यू बार को बोला जाता है एंटी न्यूट्रिनो, इसे बोला जाता है एंटी न्यूट्रिनो। सो अब आपको करेक्शन समझ में आ गया होगा, ये वाली रिएक्शन वहां पर उल्टी लिखी पड़ी है, वहां पर पी इधर है और एन इधर है, ठीक है।
और न्यू बार की जगह न्यू लिखा हुआ है, मतलब हुआ यह है कि बीटा प्लस डीके वाली रिएक्शन ही बीटा माइनस डीके में लिखी हुई है। तो please make make this correction in the booklet, इस करेक्शन को आप बुकलेट में कर लीजिए। वापस से मैं बोल देता हूं क्या हो रहा है कि जब कभी भी एक nucleus के अंदर में प्रोटॉनों की संख्या की तुलना में as compare to number of protons यदि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ज्यादा हो जाते हैं, if number of neutron gets more compare to number of protons, then to get the stability, to gain the stability, होता क्या है कि एक जो न्यूट्रॉन है वो आपका एक प्रोटॉन में कन्वर्ट होता है, साथ में एक इलेक्ट्रॉन निकलता है जिसे हम लोग beta particle बोल रहे हैं। तो यहां पर आपका बीटा की जगह ई लिखा हुआ मिलेगा, मतलब ऐसा नहीं है कि ये गलत है, ये भी सही है, आप इसे लिख सकते हो P प्लस का E प्लस का न्यू बार, मतलब ये है कि एक प्रोटॉन निकलता है, एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और एक एंटी न्यूट्रिनो निकलता है। ये एक नए टाइप का पार्टिकल है जिसे हम लोग न्यू बार से रिलेट कर रहे हैं। लिख देता हूं मैं यहां पर न्यू बार, मतलब ये है एंटी न्यूट्रिनो। आगे चल, अच्छा इसकी भी कहानी वही है भैया, इसका कोई मास नहीं है, जीरो रेस्ट मास है, जीरो रेस्ट मास है और चार्जलेस है। कौन? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन की बीटा, एंटी न्यूट्रिनो। यही गलती करोगे। क्या बोला मैंने? This anti neutrino is मा जीरो मास एट रेस्ट, मतलब आपको वहां पे लिखा हुआ मिल सकता है रेस्ट मास इज जीरो, ठीक है, rest mass is zero, rest mass is zero. और दूसरी बात यह है कि भैया ये है आपका चार्जलेस, चार्जलेस मतलब ये है आगे चल के आपको प्रॉपर्टीज पढ़ाई जाएंगी, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड से ये डेविएट नहीं होगा क्योंकि इस पर चार्ज है ही नहीं, चार्ज नहीं है तो डेविएशन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। क्या ये वाली बात आपको समझ में आ रही है? This is about the anti neutrino. अभी हम लोग बीटा डीके में ये मेन बातें हैं बीटा डीके की रिलेटेड। अब यहां पर ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। अब इसकी न्यूक्लियर रिएक्शन देखो, ये तो कहानी वो है कि बीटा डीके होता क्या है, लेकिन जब न्यूक्लियर रिएक्शन में हम लोगों को यूज करना है तब कैसे करा जाएगा वो अलग चलेगा। ये वाली कहानी अलग है। ये कहानी है भैया कि जब कभी nucleus के अंदर में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन ज्यादा हो जाते हैं compare to number of protons, then to get the stability neutron आपका प्रोटॉन में कन्वर्ट होता है और साथ में इलेक्ट्रॉन को रिलीज, सॉरी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन में टूटता है और साथ में एंटी न्यूट्रिनो नाम का एक पार्टिकल भी वहां से क्या होता है, एमिट होता है। ये कहानी है। लेकिन जब हम लोगों को यूज करना रहेगा तो हम लोगों के पास में अगेन फिर से कहानी वही है कि एक आपके पास में nucleus है जेड एक्स ए वाला, जब ये कन्वर्ट हुआ तो देखो माइनस वन ई जीरो। देखो मैं जानबूझ के इनको पहले लिख रहा हूं जिससे आपको आइडिया क्लिक हो। अब आपको इसे क्या करना है, बैलेंस करना है। बैलेंस करेंगे तो देखो यहां पर माइनस वन हो गया, मतलब एक नया पार्टिकल, देखो एक नया nucleus ही क्रिएट हुआ है, ओके, जिसके लिए एटॉमिक मास नंबर तो सेम है ए। देखो जीरो प्लस ए कितना हो रहा है, ए आ रहा है। मैंने बोला ठीक है, मैंने यहां पे थोड़ी देर के लिए क्वेश्चन मार्क लगा दिया। तो अभी देखिए z बराबर माइनस वन प्लस का क्वेश्चन मार्क, मतलब क्वेश्चन मार्क का आंसर आएगा z प्लस का वन। तो भैया यहां से इस क्वेश्चन मार्क को हटा देता हूं, यहां पर z प्लस का वन लिख देता हूं। ये थी कहानी न्यूक्लियर रिएक्शन में जब आपको इनको यूज करना है। बात समझ में आ गई? श्योर है? अच्छा, सो इसका मतलब ये है कि when beta minus decay occurs, जब कभी भी आपका बीटा माइनस डीके होता है उस समय आपका पहला पॉइंट ये है कि atomic mass number, sorry atomic number increases by one. आपका कितने से इंक्रीज हो जाएगा? वन से इंक्रीज हो जाएगा। कौन इंक्रीज होगा? एटॉमिक नंबर, मतलब हीलियम से लिथियम जा रहे हो, कार्बन से नाइट्रोजन जा रहे हो, नाइट्रोजन से ऑक्सीजन जा रहे हो, सोडियम से मैग्नीशियम जा रहे हो, ऐसी कुछ कहानी यहां पर बनेगी। और दूसरा पॉइंट ये है कि भैया atomic mass number remains same, remains same, this is the main thing. ये आपकी मेन बात यहां पर आती है। क्या इस बात में किसी को परेशानी हुई? ये पॉइंट रटे रटाए होने चाहिए। इससे रिलेटेड क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है, आइसोटोप आइसोबार से रिलेटेड क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। बात समझ में आ रही है? आइसोटोप आइसोबार से रिलेटेड क्वेश्चन कैसा बनेगा कि भैया एक मान के चलो बीटा माइनस डीके हुआ है तो जो बनने वाला है, बनने वाला जो डॉटर है, बनने वाली जो डॉटर न्यूक्लियाई है वो आइसोटोप है, आइसोबार है, क्या है? तो आप देख सकते हैं यहां पर atomic number changes but atomic mass number remain same. मतलब ये है आपका कैसा समभारिक, समभारिक बन रहा है। कौन समभारिक है? तो वो है आपका पेरेंट न्यूक्लियाई, Parent nuclei and daughter nuclei, parent nuclei और डॉटर न्यूक्लियाई आपस में क्या हैं? समभारिक हैं। ये क्वेश्चन बनाया जा सकता है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये पूछेगा, बट आपको ये एक क्वेश्चन की तरह से इसके बारे में सोचना चाहिए। Be serious about it. Beta minus decay clear हुआ आपका? क्लियर है? कोई परेशानी? आई डोंट थिंक सो कोई परेशानी होगी। बहुत ही आसानी से मैं बहुत ही धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं। नाउ अब हम लोग अपने अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और अगला टॉपिक है आपके पास में beta plus one decay, sorry beta plus decay. अच्छा सर जी, beta प्लस decay, देखो जब कभी भी उसे beta प्लस decay बोलना है तो वो स्पेशल नाम मेंशन करेगा। और एक बात ध्यान रखेंगे, beta प्लस का मतलब है प्लस वन ई जीरो। जैसे beta माइनस decay में क्या था, माइनस वन ई जीरो था, इसमें क्या है, प्लस वन ई जीरो है। अच्छा भैया, अब यहां पर प्लस वन ई जीरो से क्या मतलब है, इसको भी जरा देख लेते हैं हम लोग। देखो माइनस वन ई जीरो और plus one E zero, minus one E zero और प्लस वन ई जीरो से यहां पर तात्पर्य क्या है। अब देखो कई बार है ना इसको ऐसे भी लिखा हुआ मिलता है। देखो मैं आपको बता दूं, आ, कई बार ये प्लस वन ई जीरो है, इसको ई प्लस भी लिखा हुआ मिलेगा, और ई प्लस से आप समझ गए कि भैया ये तो आपका पॉजिट्रॉन है। क्या है? पॉजिट्रॉन है। पॉजिट्रॉन कौन होता है? पॉजिट्रॉन वो होता है whose charge is, whose charge is opposite to electron, जिसका चार्ज जो है वो इलेक्ट्रॉन के अपोजिट है, मतलब इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है, पॉजिट्रॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, but mass is same as electron, mass is same as electron. मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आपको दिख रहा होगा क्लियरली, ठीक है, but mass is same as electron. तो मैंने बोला ठीक है, सो इसे हम लोगों ने नाम दिया पॉजिट्रॉन। तो कई लोग सोच रहे होंगे सर इसको पॉजिट्रॉन decay बोल सकते हैं क्या? भैया बिल्कुल बोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा फिर क्या होता है नाउ, अब इसमें क्या होगा, इसमें होगा ये कि जब beta प्लस decay की मैं बात करूंगा तो उस केस में Beta plus decay के अंदर में बीटा प्लस डीके क्यों हो रहा है, बराबर है, ये भी तो क्वेश्चन है। जैसे बीटा माइनस डीके में हम लोग क्या बोल रहे थे कि जब nucleus के अंदर में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन ज्यादा हो जाते हैं as compare to number of protons, then to gain the stability beta minus decay होता है। और बीटा माइनस डीके में क्या हो रहा है कि आपका एक न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और इसमें कन्वर्ट हो रहा है। लेकिन जब बीटा प्लस डीके की बात करते हैं तो भैया इसमें क्या होता है कि when number of protons, number of protons increases in nucleus compared to, compared to what? Number of protons, प्रोटॉनों की सॉरी, number of neutrons, then again to gain the stability, कहानी पूरी वही स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए लेकर है, to gain stability, to gain stability, uh, proton converted into, proton is converted into neutron, इसमें न्यूट्रॉन में ये कन्वर्ट हो रहा होगा, और जब ये कन्वर्जन हो रहा होगा तो इसकी एक रिएक्शन भी है, वो रिएक्शन ये है कि भैया प्रोटॉन कन्वर्ट होगा न्यूट्रॉन में, बिल्कुल सही बात है, साथ में ये निकलेगा पॉजिट्रॉन, बराबर है, और साथ में आपके पास में यहां पर न्यूट्रॉन निक-, अ, सॉरी न्यूट्रिनो निकलेगा। ये क्या है? ये न्यू का मतलब है आपका न्यूट्रिनो, और यदि ये न्यूट्रिनो है तो इसकी कहानी भी आपको बतानी पड़ेगी कि भैया इसका जो है फिर से वही कहानी, रेस्ट मास जो है वो है आपका जीरो, इसका जो रेस्ट मास है वो क्या है, जीरो ही है। और अगेन ये आपका फिर से वही बोलेगा कि ये है आपका चार्जलेस, आवेश रहित है। क्या है? आवेश रहित है, इस पर कोई चार्ज नहीं है। ये आपको बात समझ में आनी चाहिए। ये कहानी तो मैं बोलेंगे कि सर जी ये वाली कहानी समझ में आई, लेकिन इसका रिएक्शंस में कैसे इस्तेमाल करना है, तो रिएक्शन में इस्तेमाल करने के लिए मैंने बोला लेट से consider a, consider an element, हम लोग एक एलिमेंट कंसीडर करते हैं जो है जेड एक्स ए, और मैंने यहां पर लिख दिया प्लस वन ई जीरो प्लस समथिंग। अब देखो यहां पर भी कहानी वैसे ही चलेगी कि यहां पर भी चेंज होगा, तो मैंने बना डॉटर जो न्यूक्लियाई है वो है वाई। अच्छा बैलेंस करेंगे, देखो ये ए है ये जीरो है, मतलब ये तो ए ही आएगा, जीरो प्लस ए करने पर ए रहेगा। यहां पे फिर से वही क्वेश्चन मार्क डालेंगे, बैलेंस करो। देखो ये बैलेंसिंग बहुत जरूरी है, इस पे सवाल आते हैं। तो जेड बराबर वन प्लस का क्वेश्चन मार्क, मतलब क्वेश्चन मार्क आएगा जेड माइनस का वन। ओके, सो यहां से हम लोग क्वेश्चन मार्क को हटा देते हैं और मिट जा, यहां आएगा z माइनस का वन। सो इस कहानी से क्या सीखे हम लोग? इस कहानी से सीखे कि in beta plus decay, in beta plus decay. अच्छा, इसके साथ में मैंने ये सारी चीजें नहीं लिखी हैं। कौन कौन सी चीजें? कि एक बीटा प्लस पार्टिकल जो रिलीज हुआ है, मैंने प्लस वन ही जीरो लिख दिया सीधा सीधा उसकी जगह, इससे आप समझ पाएंगे भैया ये बीटा प्लस है। और साथ में न्यूट्रिनो भी रिलीज हुआ है, उसके बारे में मैंने बात यहां पर नहीं करी है, ठीक है। नहीं तो कई लोग बोलेंगे सर वो कहां गए, तो वो हैं, कहीं गए नहीं है, बस हम लोग उनको यहां पर रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। लेकिन कई बार यदि मोर करेक्ट आंसर की बात आ जाए तो भैया उसको लिखना जरूरी है। ओके, अब बीटा प्लस डीके में क्या हो रहा है, क्या हो रहा है बीटा प्लस डीके में, तो ध्यान से देखिए, in beta plus decay atomic number, beta plus decay में atomic number decreases by one. Clear है? पहले जेड था, अभी जेड माइनस वन हो गया, मतलब यदि पहले बेरिलियम था तो अब आपका लिथियम पे आ गए, यदि पहले नाइट्रोजन था तो अब नाइट, नाइट्रोजन था तो अब कार्बन पे आ गए, ऐसे कुछ हुआ। और दूसरा पॉइंट ये है कि atomic mass number remains same, atomic mass number remains same, मतलब यदि एटॉमिक मास नंबर सेम है, इसका मतलब ये है कि ये कहानी क्या वापस से वही समभारिक वाली जो कहानी हम लोग बात कर रहे थे वही चल रही है क्या? मतलब आइसोबार वाली इस कहानी बराबर है ना, आइसोबारिक, समभारिक, बारिक भारिक, बिल्कुल सेम टू सेम। यस और नो, तो मैंने बोला बिल्कुल सही है, वही कहानी चल रही है। और इसमें रिएक्शन में, इसमें बुकलेट में अंदर में, इसमें कोई आ, कोई करेक्शन नहीं था इस वाले पार्ट के अंदर में, ठीक है। अब वो, अब यहां तक यदि आपने पढ़ लिया है तो इसके आगे हम लोग बुकलेट में भी चर्चा करते हैं। तो बुकलेट में आपको है ना, मैं एक सेकंड में पेज देखता हूं पहले फटाफट से, नहीं तो क्या होगा मेरे को पॉइंट नहीं रह जाए कहीं।
ओके, तो मेरे पास में है, देखो मैं लेके तो आ गया हूं, आ, देखो प्रिंट आउट मेरे पास पहले से निकाल के रखी हुई है, तो इसलिए मेरे को कोई टेंशन वैसे भी नहीं है। तो इसमें देखो एक पॉइंट लिखा हुआ है, उसको जरूर ध्यान रखना, नोट करके लिखा हुआ है बक्से के अंदर में, आप देखिए नोट करके, उसमें लिखा हुआ है an isolated neutron decay into proton and anti neutron, but an isolated proton can not decay into neutron. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पॉइंट क्या कह रहा है कि यदि आपके पास में कोई एक आइसोलेटेड न्यूट्रॉन है, अकेला न्यूट्रॉन पड़ा है, मतलब ये है कि भैया ये वाली रिएक्शन न्यूट्रॉन कन्वर्ट हुआ प्रोटॉन प्लस का आ, ये माइनस वन ई जीरो प्लस का एंटी न्यूट्रॉनो, ये रिएक्शन सही है। बट यदि मैंने बोला प्रोटॉन को कन्वर्ट कर दिया न्यूट्रॉन प्लस का प्लस वन ई जीरो और प्लस का न्यूट्रिनो, तो ये वाली रिएक्शन सही नहीं है, ये रिएक्शन गलत हो जाएगी, क्योंकि ये जो कहानी होती है वो आपकी न्यूक्लियर रिएक्शंस में चलती है। अकेला अकेला पड़ा हुआ प्रोटॉन ऐसे कन्वर्ट नहीं होता है, अकेला पड़ा हुआ न्यूट्रॉन जरूर कन्वर्ट हो सकता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यही लिखा हुआ है यहां पर, isolated neutron decays into proton, isolated neutron proton में डिके हो सकता है, बट आइसोलेटेड प्रोटॉन न्यूट्रॉन के अंदर में डिके नहीं होता है, याद रखने वाला पॉइंट है। और उसके नीचे यहां पर और लिखा हुआ है इन बीटा माइनस डिके, अब वो देखो in beta decay mass number A remain same, in beta decay mass number A remain same, मतलब कोई भी beta decay हो मास नंबर तो आपका सेम रह गया। In beta minus decay Z increases by one और beta प्लस डिके में जेड डिक्रीजेज बाई वन, जो कि आप देख पा रहे होंगे मैंने यहां पर भी बताया एटॉमिक नंबर डिक्रीजेज बाई वन, वही लिखा है जेड। अब एटॉमिक नंबर का मतलब क्या है, एटॉमिक नंबर तो जेड ही है ना, वही कहानी यहां पर भी है। सो मैं उम्मीद करता हूं यहां तक की कहानी आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी। सो, अब हम लोगों को थोड़ी सी कहानी पढ़नी है और वो है रिगार्डिंग द क्या बोलते हैं उसको, Electron capture करके एक छोटा सा पॉइंट है, उसके बारे में हम लोगों को यहां पर चर्चा करनी है। अब क्या है ये electron capture, sorry electron capture, electron capture आखिर है क्या? Electron capture के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो कहानी कुछ इस प्रकार से चलती है। आपने एक शेल के नाम सुने होंगे, K shell, L shell, M shell, N shell, ऐसे नाम सुने कि नहीं सुने? तो आपने बोला यस, सुने तो हुए तो लग रहे हैं। सो के शेल के इलेक्ट्रॉन को nucleus जो है वो क्या कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। क्या कर लेता है? कैप्चर कर लेता है और एक न्यूट्रिनो बना देता है। क्या बना देता है? न्यूट्रिनो बना देता है। हम्म, हम्म, नहीं समझ में आया सर? तो मैं बोल रहा हूं क्या होता है कि हमारे पास में ये है आपका nucleus, मैंने बोला सही बात है, इसके अंदर में प्रोटॉन्स भी हैं और न्यूट्रॉन्स भी हैं। अच्छा, इसके चारों तरफ आपके पास में क्या है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। ये है आपका के शेल, मैं सिर्फ एक ही शेल बना रहा हूं, इसमें कहीं तो भी इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे होते हैं। अब कहानी आपको बाद में अच्छे से समझ में आएगी, अभी के लिए एक काम करता हूं, पूरा लिख देता हूं के शेल। अब इसमें से क्या हो जाएगा कि एक ये जो इलेक्ट्रॉन है इसको इसने कैप्चर कर लिया, ये अंदर खींच लिया, इसने अंदर खींचा है तो अंदर बताओ किसने खींचा होगा, इलेक्ट्रॉन पर है नेगेटिव चार्ज और उसको अंदर खींचने की ताकत किसमें है, प्रोटॉन में है। मतलब डेफिनेटली प्रोटॉन ने इलेक्ट्रॉन को क्या कर लिया, खींच लिया अंदर में। ओके, प्रोटॉन ने इलेक्ट्रॉन को अंदर में खींच लिया तो इसके परिणाम स्वरूप प्रोटॉन ने इलेक्ट्रॉन को कैप्चर कर लिया और खुद बन गया अभी एक न्यूट्रॉन, और साथ में एक न्यूट्रिनो भी यहां पर रिलीज हुआ। अब जरा ध्यान से सुनना, एक छोटी सी बात है जिसे मैं यहां पर अभी बोल रहा हूं लेकिन पढ़ाऊंगा बाद में, ठीक है। वो क्या है कि जब ऐसा हुआ तो देखो के शेल से ये जब इलेक्ट्रॉन गया यहां से तो क्या यहां पर एक खाली जगह बन गई, आपने बोला यस बनी होगी। और जब ये बनी होगी तो इस के शेल की वैकेंसी को भरने के लिए एल शेल से एक इलेक्ट्रॉन फिर यहां पर अंदर जंप मारता है, और जब इलेक्ट्रॉन एल शेल से के शेल में कूदता है तो भैया आपकी एक्सरेज प्रोड्यूस होती हैं। आपकी एक्सरेज मतलब ऐसा नहीं है हार्ड एंड फास्ट कि मैं बोलूं एल से के में ही, वो कहीं से भी आ सकता है, एल से ही आए कोई जरूरी है क्या? कोई जरूरी नहीं है। वो डिपेंड करता है अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज पर, कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हो रही है, इस बात पर ये सारी बातें निर्भर करती हैं। ऐसा भी हो सकता है कि भैया यहां पर आपके पास में के शेल के बाद में मैंने बोला यहां पर कहीं के एल एम शेल भी हो सकता है, कोई इलेक्ट्रॉन यहां से भी कूद सकता है, कोई, कोई यहां पर एक, आ, के एल एम एन शेल भी हो सकता है। कोई बुरा थोड़ी मानेंगे कि यदि एन शेल से कूद जाएगा तो, नहीं, कोई बुरा नहीं मानेगा। तो उस बेसिस पे आपको आगे चल के कंटिन्यूअस एक्सरेज और, अ, डिस्क्रीट एक्सरे, कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे ऐसे करके टॉपिक आएगा, जिसे हम लोग न्यूक्लियर चैप्टर खत्म करने के बाद में पढ़ेंगे, because that is a special part, ऐसा बोल सकते हैं। थोड़ा सा अपर साइड का पार्ट है जिसपे से क्वेश्चन बनने की संभावना कोई गारंटी नहीं है, बन भी सकता है नहीं भी बन सकता है, लेकिन हम लोगों को पढ़ना यहीं पर है, ठीक है। सो, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। सो, कहानी हमारी चल रही थी किसके बारे में, electron capture के बारे में। मैंने शायद हेडिंग भी नहीं डाली होगी, है ना, तो अब डाल लेता हूं, कौन कौन सी दिक्कत है, electron capture, ठीक है, okay, electron capture. Now electron capture में कहानी क्या हुई ये समझ में आई? देखो कहानी क्या हो रही है, कहानी वही हो रही है कि भैया इसके अंदर में आ, एक nucleus ने क्या किया, अपने चारों तरफ घूमते हुए इलेक्ट्रॉन पे इतना फोर्स लगा दिया कि वो इलेक्ट्रॉन बेचारा खिंचा चला गया किसके अंदर में, nucleus के अंदर में, बराबर है। अब ऐसी ही वाली बात है कि, आ, मान के चलो ये आप हो। चल छोड़ो, नहीं लेता हूं, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, क्या है ना, नॉन टेक्निकल बातें ज्यादा नहीं करनी चाहिए। ओके, सो ये कहानी थी आपकी किसके लिए, Electron capture के लिए। तो बस Electron capture में ज्यादा कुछ है नहीं, यही वाला पॉइंट है। क्या हो रहा है कि when a nucleus attracts an electron, an electron, देखो यहां पर हम लोग लिखते हैं मोस्ट लाइकली। मोस्ट लाइकली क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि देखो यही वाला इलेक्ट्रॉन सबसे प-, पास में है, most likely from K shell, from K shell, ठीक है, most likely from K shell. When a nucleus attracts an electron most likely from K shell, then this is called as, called as, uh, electron capture. इसे क्या बोला जा रहा है, Electron capture, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन को क्या कर लिया है, कैप्चर कर लिया है। और जब Electron capture होता है तो भैया रिएक्शन बनती है, प्रोटॉन ने इलेक्ट्रॉन को कैप्चर कर लिया और आपका न्यूट्रॉन बन गया और साथ में न्यूट्रिनो बन गई। दिस इज द रिएक्शन। ये इतना सा ही पार्ट है जो इसके लिए मैंने आपको बोला कि भैया इसमें थोड़ा सा ज्यादा कुछ है भी नहीं, ठीक है। ओके, आगे बढ़ सकता हूं क्या मैं? बढ़ जाइए सर, खाली जगह तो होगी क्या, कैमरा तक तो जगह है ही है आपको आगे बढ़ने के लिए, क्या दिक्कत है, रोका किसने, बढ़िए आगे, आगे बढ़ेंगे। ओके, सो लास्ट जो टॉपिक है हमारे पास में वो है आपका Gamma decay. कौन सा डिके है? Gamma decay. अच्छा, ये Gamma decay जो होता है, Gamma decay में क्या होता है बेसिकली, इसमें कोई ज्यादा हाई फंडू कुछ है नहीं। इसमें क्या होता है कि whenever, whenever you have an excited nucleus, whenever you have an excited nucleus, जैसे आप लोगों को रिकॉल कर रहा, करवाता हूं कि आप लोगों ने इलेक्ट्रॉन के लिए एनर्जी लेवल्स पढ़े हैं, पढ़े हैं क्या? माइनस का 13.6, माइनस का 3.4, माइनस का 1.51, माइनस का 0.85, माइनस का 0.54 एंड सो ऑन, ऐसे बढ़ते चले जाते हैं। तो ये वाली जो स्टेट है इसे बोला जाता है ग्राउंड स्टेट। इसे क्या बोला जाता है? ग्राउंड स्टेट बोलते हैं। और इसके बाद में इसे बोला जाता है फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, यस। फिर आती है सेकंड एक्साइटेड, फिर आती है थर्ड एक्साइटेड स्टेट, बराबर है कि नहीं? But these are the These are the levels for electron. ये किसके लिए हैं? ये इलेक्ट्रॉन्स के लिए हैं। और ये जो सारे लेवल हैं वो हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। किसमें है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, बराबर है। तो यहां पर भी आपका इलेक्ट्रॉन क्या हुआ? एक्साइट हुआ है, बिल्कुल सिमिलर वे में, बिल्कुल सिमिलर वे में हम लोग बोलते हैं कि nucleus also have, nucleus also has excited levels. Excited level नहीं बोलना चाहिए, एनर्जी लेवल्स बोलना चाहिए मुझे इसको, है ना। Energy levels same like electron है, same like electron has, same like electron has. मैंने बोला ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि भैया जब ये ऐसे जैसे, आ, इलेक्ट्रॉन के लिए हम लोग एनर्जी लेवल बनाते हैं, ऐसे ही nucleus के लिए भी होता है। और बट यहां पर एक डिफरेंस है, वो क्या है, but these levels are, these levels are of mega electron volt range. इनकी जो रेंज होती है वो आपकी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है। यहां पर किसमें थी? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में थी, minus thirteen point six electron volt थी, बट यहां पर मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर में इनकी रेंज है। सो होता क्या है, होता यह है कि जब ये एक्साइटेड होता है तो एक्साइटेड वाला क्या करता है, देखो एक्साइटेड वाला का मतलब ये है कि उसके पास में ज्यादा एनर्जी और ज्यादा एनर्जी है तो वो ज्यादा स्टेबल नहीं रह सकता है। तो टू गेन द स्टेबिलिटी वो क्या करता है, अपनी एनर्जी को थोड़ा सा कम कर लेता है और एक स्टेबल स्टेट में आने की कोशिश करता है। मतलब यदि मैं यहां पर आपसे बोलता हूं कि एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात कर रहा हूं twenty seven C O sixty, ये है कोबाल्ट, फेकोनी, याद है, iron cobalt nickel copper zinc, फेकोनी, ऐसे याद रखा होगा ना। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, तो फेकोनी। सो यहां पर होता क्या है कि ये जो कोबाल्ट है इसके लिए यदि हम लोग बात करते हैं तो ये इसका, आ, अभी देखो ये जो है ना ये नॉर्मल नहीं है, ये एक्साइटेड वाला है। ये कैसा वाला है? This is your excited one. Excited one का मतलब ये नहीं कि वन एक नंबर में एक्साइटेड है, नहीं, ऐसा नहीं है बेटा। ये क्या है, सिर्फ एक्साइटेड है। और जब ये एक्साइटेड है तो ये देखता है कि यार मेरे को तो स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है, तो मैं चाहता हूं कि वो, अ, ये चाहता है कि वो स्टेबल स्टेट को अटेन करे। तो इसके लिए क्या करता है भैया, ये यहां से एक नेक्स्ट लेवल पे कूदता है, और जब नेक्स्ट लेवल पे कूदता है तो यहां पर होता है बीटा माइनस डिके। अब जब बीटा माइनस डिके हुआ तो इसके बाद में क्या होता है कि यहां पर फिर से एक एनर्जी लेवल्स दिखते हैं। अब इन एनर्जी लेवल्स में हमें पता लगता है कि बीटा माइनस डिके होने के पश्चात, बीटा माइनस डिके हुआ तो क्या हो जाएगा, सोचिए, ये है 27 सी ओ सिक्सटी, और मैंने बोला बीटा माइनस डीके है मतलब माइनस वन ई जीरो है, प्लस क्या बनेगा 27, और माइनस वन है मतलब इधर में 28 आएगा तो फेको नी बन जाएगा और ये बन जाएगा। जब ये बन चुका है, सो ध्यान देखिए क्या कर रहा हूं, देखो कई बार है ना मैं ऐसे जाता हूं, मुझे ना वो अभी तक आदत नहीं लगी है तो मैं बार बार कलर चौक उठाने के लिए भागता हूं, लेकिन मुझे याद आता है कि अरे ये तो स्क्रीन पे ही है। सो बीटा माइनस डीके के लिए ये तो फीलिंग आ गई कि ये बोर्ड है, बट ये फीलिंग अभी तक नहीं आई है कि ये डिजिटल भी है, मतलब कलर इसी में ही है। मुझे वो ऐसा आता है कि अच्छा मैं कलर चौक लूंगा तो मैं नया कुछ लिखूंगा नए कलर से, वो आता है बार बार, इसलिए मैं ऐसे बार बार झुकता हूं और बार बार ये करता हूं। फिर याद आता है अरे ये तो डिजिटल वाला है, ओके कोई बात नहीं। तो बीटा माइनस डीके हुआ तो भैया ये यहां से यहां पर आ रहा है बीटा माइनस डीके के कारण, तो यहां पर आपका बन गया निकिल जो है 2860। बट कहानी प्रॉब्लम ये हो रही है कि भैया दिस इज, ओहो सॉरी पूरा उड़ा दिया मैंने, ओके आ भी गया, वाओ करना क्या था मेरे को, गोला उड़ गया ना, हाँ गोला, गोला तो उड़ गया। तो मैं बोल रहा था कि ये वाला जो है this is now excited one, तो ये यहां से क्या करता है कि भैया ये जो है जब ये यहां पे आता है या सीधा यहां पर आ सकता है, वो डिपेंड करेगा क्या सिचुएशन बन रही है। तो इस केस में वो गामा पार्टिकल्स क्या करता है, रिलीज करता है, अपनी एनर्जी को रिलीज करता है और फाइनली एक स्टेबल उसमें पहुंचता है। मतलब ध्यान से देखिए क्या हो रहा है, यहां से कहानी बिगड़ने की शुरुआत हुई थी। कोबाल्ट निकल एक्साइटेड था, ठीक है, कोबाल्ट निकल क्या था, सॉरी मैंने कोबाल्ट निकल दोनों एक साथ बोल दिया ना। कोबाल्ट जो था 27 CO 60 वाला वो एक्साइटेड था, उसके समझ में नहीं आ रहा था, उसके पास एक्स्ट्रा एनर्जी हो गई। अब एक्स्ट्रा एनर्जी हो गई तो उसने सोचा कि कुछ तो कम करें, कुछ तो कम करें, कुछ कम करने के चक्कर में उसने पहले beta decay किया, beta decay किया तो बीटा माइनस डीके होने के कारण आपका जो नया ये बना वो 28 N I C O, 28 N I 60 बना। 28 एन आई 60 बनने के बाद में भी स्टेबिलिटी नहीं आई, तो उसके बाद में वो Gamma decay उसने किया। सो दिस इज द कहानी। मेनली यदि मैं बात करूं तो देखो यहां पर एक्चुअल कहानी किसने करी है Gamma decay की, एक्चुअल Gamma decay हो रहा है इसके कारण। सो जनरली आप बोलते हो जेड एक्स ए, यहां पर लगाते हैं स्टार मार्क, ठीक है, स्टार मार्क, और ये कन्वर्ट होता है जेड एक्स ए और प्लस का गामा में। तो भैया ये है आपकी एनर्जी, ये है आपकी एनर्जी जो यहां पर रिलीज हो रही है। अब सवाल ये उठ रहा होगा कि इस एनर्जी में हम लोग क्या समझे, ये स्टार का मतलब क्या है, this star represents excited state, represents excited state of Nuclei. Nuclei chapter चल रहा है पूरा, न्यूक्लियाई से रिलेटेड ही कहानी यहां पर आएगी। This represents, uh, excited state of nuclei. So जब Gamma decay आपके पास में हुआ है तो मैं बोलूंगा in gamma decay, in gamma decay neither atomic number changes, ना तो आपका एटॉमिक नंबर चेंज हुआ, नॉर, एक काम करता हूं इस वाले नंबर को पूरा लिख देता हूं, नहीं तो कई लोग इसमें भी कंफ्यूज हो जाएंगे। Number, atomic number changes nor atomic mass number, ना तो आपका एटॉमिक नंबर चेंज हुआ ना ही आपका एटॉमिक मास नंबर चेंज हुआ। ये है Gamma decay, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी एनर्जी क्या हुई है, रिलीज हुई है। सो, ये था आपका Alpha decay, beta decay और Gamma decay. Gamma particle को गामा कैसा सिंबल है वो समझ में आया, अल्फा ये है, बीटा ये है और ये है आपका गामा, वाई जैसा है, थोड़ा सा बीच में से इसकी कमर पे घूसा मार दिया जोर का तो वो दुचक गया अंदर की तरफ, तो ये गामा बन गया। क्लियर है? अब हम लोगों को बात करनी है लास्ट में प्रॉपर्टीज के बारे में, और प्रॉपर्टीज की कहानी ऐसी है भैया कि प्रॉपर्टीज आपको तो याद ही होनी चाहिए। हाँ, मैं शीट लेके आया हूं क्योंकि मैं जिससे जल्दी जल्दी खत्म कर सकूं, और वो है आपकी प्रॉपर्टीज। हेडिंग है आपके पास में properties of alpha beta and gamma ray, ठीक है, alpha beta and gamma ray. ओरे देखो, आ, अल्फा रे की प्रॉपर्टी देखो शीट लेके मैं इसलिए आया हूं जिससे आप लोगों को भी, अब देखो ये काम आपको करना है, मैं सीधे सीधे छोटी छोटी पॉइंट चीजें बता देता हूं, वो ये है अल्फा रे। देखो जब मैं बात कर रहा हूं ना रे की, तो इस रे का मतलब ये है कि भैया ये है आपके पास में a stream of particle, stream of particles मतलब कैसे है कि देखो आपके पास में जैसे नल में से पानी गिरता है तो नल में से पानी गिरता है तो उसमें से क्या गिरता है, एच टू ओ का मॉलिक्यूल अलग-अलग गिरता है कि एक साथ बन के गिरता है, एक साथ गिरता है। वैसे यहां पर Alpha particle, बहुत सारे Alpha particle एक साथ आएंगे तो वो अल्फा रे बना देंगे, बहुत सारे beta particle एक साथ आएंगे तो वो बीटा रे बना देंगे, और बहुत सारे गामा पार्टिकल एक साथ आएंगे तो वो गामा रे बना देंगे। काम करते हैं, अ, इसको फिर आगे के लेक्चर में ही कवर करेंगे, क्योंकि तो कई लोग बोलेंगे कि सर ये कर दिया, क्या बोलते हैं, आपने तो देख के ही बता दिया सारी चीजें।
एक काम करता हूं, छोड़ो, अ, वैसे भी आपका आज का समय, हाँ ऑलमोस्ट आज के लेक्चर का समय तो समाप्त हो गया है, तो हम लोग एक काम करते हैं भैया, इस वाले को हटा देते हैं, इस वाले को नहीं पढ़ते हैं, आज के लिए छोड़ देते हैं। रेज के बारे में, प्रॉपर्टीज ऑफ रेज के बारे में हम लोग बाद में चर्चा कर लेंगे आने वाले लेक्चर में। इसके बाद वैसे भी दो तीन टॉपिक बचे हैं आपके पास में, आ, एक तो प्रॉपर्टीज हैं, उसके बाद में हम लोगों को न्यूक्लियर फ्यूजन, फिजन और पेयर एनिलेशन वगैरह एक छोटा सा टॉपिक है, वो एक देखना है। हालांकि वैसे तो इसमें कवर हो चुका है, लेकिन फिर से अलग से नाम लेके पढ़ा देंगे तो क्या दिक्कत है। न्यूक्लियर फ्यूजन, फिजन और वो न्यूक्लियर रिएक्टर, तो एक घंटे के अंदर में ऑलमोस्ट पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, तो that will be the last lecture. तो एक काम करते हैं, आज रहने देते हैं प्रॉपर्टीज को। आज के लिए हम लोग पूरा रिकॉल एक बार कर लेते हैं, पूरा क्या था हमारे पास में। ओके, हम लोगों ने Alpha decay से चालू किया था। Alpha particle क्या होता है, डब्ल्यू I N helium atom होता है। हीलियम का ये कॉन्फ़िगरेशन बताया मैंने, ये Alpha particle के बारे में बताया। आगे बढ़ते हैं, हम लोगों ने बोला कि जब आपके पास में एक हैवी nucleus होता है तो क्या होता है कि वो हैवी nucleus एक Alpha particle को रिलीज करने के पश्चात, एक Alpha particle को रिलीज करने के पश्चात वो क्या करता है, एक नए न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होता है, जिसे जिसे हम लोग डॉटर न्यूक्लियाई बोलते हैं। एक्स पेरेंट न्यूक्लियाई हो गया। Alpha decay के अंदर में एटॉमिक नंबर आपका दो से डिक्रीज होता है और एटॉमिक मास नंबर जो है वो फोर से डिक्रीज होता है। कितने से डिक्रीज होता है? फोर से डिक्रीज होता है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। उसके बाद में मैंने एक रिएक्शन बताई, एनर्जी के बारे में बताया। एनर्जी के बारे में इतना जानना ज्यादा जरूरी है नहीं अपने लिए, क्योंकि ये केमिस्ट्री का पार्ट ज्यादा एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक केमिस्ट्री में ही पढ़ना है, Physics में कोई काम यहां नहीं है। आ, ठीक है, केमिस्ट्री में आपको बहुत आता है कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन, वो केमिस्ट्री का पार्ट है। आगे बढ़ूंगा मैं, beta decay के बारे में बताया। Beta decay तीन तरह के, बीटा माइनस, बीटा प्लस और electron capture. जब कुछ नहीं बोला है तो हमेशा बीटा माइनस decay कंसीडर करना है। ये कब होता है? जब आपके पास में किसी nucleus के अंदर में जब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन प्रोटॉन के कंपैरिजन में ज्यादा हो जाते हैं तो स्टेबिलिटी नहीं रह पाती है। तो स्टेबिलिटी गेन करने के लिए आपका जो न्यूट्रॉन है वो आपका कन्वर्ट होता है प्रोटॉन में, साथ ही साथ में एक इलेक्ट्रॉन क्या होता है, रिलीज करता है, जिसे beta particle बोलते हैं। Beta particle nothing but the electron ही है वो। और साथ में क्या बनता है, एंटी न्यूट्रिनो बनता है। एंटी न्यूट्रिनो का क्या कहानी ये है कि इसका रेस्ट मास जीरो होता है और इसका चार्ज नहीं होता, ये चार्जलेस होता है। इतना ही है। आगे यदि मैं बात करता हूं तो यहां पर मैंने रिएक्शन बताई है, रिएक्शन कैसे चलने वाली है। जब बीटा माइनस decay होता है तो आपका जो एटॉमिक नंबर है वो वन से इंक्रीज होता है। आप देखेंगे जेड से जेड प्लस वन में जा रहा होगा, और लेकिन atomic mass number remain same, मतलब आपका ये कैसा होता है, आइसोबारिक होता है। आगे है हमारे पास में beta plus decay. Beta plus decay को पॉजिट्रॉन decay के नाम से भी हम लोग पढ़ लेते हैं। बीटा प्लस में क्या होता है, एक ई प्लस निकल रहा है। पॉजिट्रॉन क्या है, पॉजिट्रॉन वो है जिसका मास जो है वो तो इलेक्ट्रॉन के बराबर है, लेकिन चार्ज जो है वो पॉजिटिव है। सो वो है आपका पॉजिट्रॉन। ये कब होता है, जब आपके nucleus के अंदर में नंबर ऑफ प्रोटॉन ज्यादा हो जाते हैं कंपेयर टू न्यूट्रॉन। तो फिर से कहानी वही है कि स्टेबिलिटी गेन करने के लिए आपका प्रोटॉन कन्वर्ट होता है न्यूट्रॉन में, और साथ में बीटा प्लस पार्टिकल निकलता है, मतलब पॉजिट्रॉन निकलता है, और साथ में न्यूट्रिनो भी निकलता है। Neutron again chargeless massless.
इसके बाद में हमारे पास में बीटा प्लस डीके में मैंने बोल, क्या बोलना है कि भैया एटॉमिक नंबर जो है वो एक से डिक्रीज होता है और atomic mass number remains same. वही कहानी फिर से रिपीट वाली है और कुछ भी नहीं है। आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ पर, ये क्या है, वही सेम। अच्छा, यहां पर बताया गया आइसोलेटेड कंडीशन के बारे में, मतलब ये है कि आइसोलेटेड न्यूट्रॉन जो है वो प्रोटॉन में, बीटा में और इसमें एंटी न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो सकता है, लेकिन आइसोलेटेड प्रोटॉन जो है, isolated proton, isolated proton do not decay, do not get converted to, do not converted to neutron. ये है कहानी और कुछ भी नहीं है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। आ, प्रोटॉन, ये है आपका electron capture वाली कहानी। Electron capture वाली कहानी क्या है कि जब आ, कई बार ऐसा होता है स्टेबिलिटी वगैरह गेन करने के लिए होता ये है कि आ, जो nucleus है वो अपने के शेल वाले, मोस्टली हमेशा के शेल वाले को करता है, लेकिन हमेशा करे ये जरूरी नहीं है, जनरल है। मोस्टली ऐसा होता है कि वो घूमते हुए इलेक्ट्रॉन को कैप्चर कर लेता है और उस कहानी में होता यह है कि प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को कैप्चर किया, किसने किया होगा, प्रोटॉन ने किया होगा, तो ये न्यू, न्यूट्रॉन बनाया और साथ में न्यूट्रिनो बना, बराबर है। सो ये इसकी कहानी है। इसके बाद में हम लोगों ने Gamma decay के बारे में करा। Gamma decay में क्या हो रहा है, एनर्जी लेवल्स की कहानी आती है जो इस प्रकार से आती है। गामा कैसा है, मासलेस चार्जलेस पार्टिकल है, मासलेस चार्जलेस पार्टिकल है, कोई मास नहीं कोई चार्ज नहीं, मतलब बेसिक सी कहानी वही है कि भैया ये, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड से, अ, डेविएट नहीं होंगे, ठीक है। और जब Gamma decay होता है ना तो एटॉमिक नंबर चेंज होता है ना ही एटॉमिक मास नंबर चेंज होता है। This is all about for today's lecture. So आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात करेंगे हम लोग अपने आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।